देरी करें करना चाहूंगा नवीन के यहां काफी देर भी हो गई होगी मेरे खाल से रात के एक बज रहे होंगे नवीन स्वागत है पहले टाइम बता दो तुमारे टाइम कितना हो रहा है साथ कोरिया में सर टाइम बारा कुछ हो रहा है दुबरा देखना पड़ेगा दाई घंटे तो आट कर दो सारे तीर घंटा है और कवी सम्मिलन में आनेक बात मैं टाइम भूल जाता हूं अवियांतरी की में आते हैं इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम आपको हमेशा सुनते हैं और आप इतने और टाइमिंग्स पर भी हमारे साथ जुड़ते हैं यह तो जोश है जारी रखे हुए तो सबसे पहले मैं अपने गूरुजी जो की काशी की धरती से श्री अर्विन सर अपना आश्रिवाद की रूप में जॉइन करें मनको प्रणाम और एच्विटी आई परिवार के सभी जो मेरे सीनियर्स हैं, मेरे दोस्त हैं, जूनियर्स हैं उनको भी साथ धन्नमर करते हुए मैं कोरोना पे अपनी लिखी कविता प्रस्त करने जा रहा हूँ अच्छली पहले तो मैं सोचा था कि मैं एक कविता बोलके और सर को दस सुनाऊंगा वन और जीरो, बट यह CS, CSE के नहीं है, सर कंप्पीटर साइंस के नहीं है जो इनको जीरो और वन में अच्छा लगेगा यह सीविल के है और मेरी इट से इट बजा देगी, आज जो है टाइम गाड़ी जो है टिक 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 चल लगी सर के तो मैं शुरू करता हूँ शब्द भेदी चलाया था जब वो मानावता को ललकार रहा था निर्दवंद अखाडे में फुफकार रहा था तब मैंने यमदूतों को पिलाया था क्या मजाल है वो किसी को छूले अब देखे सर ने ऐसा टॉपिक दिया, Corona Warriors, तो इसमें वीर रस तो आना तय है, बिना वीर के भाव के कोई भी युद्धा इस जंग में पैर रखी नहीं सकता है, जिसको मृतिव से भाय हो, वो इतनी वीरता से तुम पढ़ रहे हो, पढ़ते हो उने साथ, तो क्या मजाल है वो किसी को छूले, क्या म परदी देख वो रास्ता भूले, क्योंकि धनवंतरी बाहते हैं मेरी रगों में, धनवंतरी बाहते हैं मेरी रगों में, दधीची अस्थिया पाहनी है मैने नगों में, तो यह एक quiz type का है, मैं भीना नाम लिये हुए कविता पढ़ता हूँ, और quiz के नाम से मेरे बैच के प सफेद वर्दी धारी हैं अब नर्सों का और जो लोग भी इस भाव से हमेशा चाया की तरह मरीजों के आज पास इर्दिगिर घूमते हैं अभी सर ने बोला कि ज़्यादा टाक्टर जो है ऑन ग्राउंड पर जाने से हिश्किचाते हैं और तो उसमें नर्स लोगों का सेवा भाव बहुत ही महतुपूर्ण है उनको नमन करते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ तो अगर आप गेस कर पाएं तो इसमें कमेंट में या फिर ऐसे बूलती रहेगा यह नर्स लोगों के लिए अब आगे आता है मैं उन आवजारों को चमकाता हूँ यह अगले करोना वरियस है मैं उन शस्त्रों को चमकाता हूँ काट सके हर घाओं को मैं वो धार चड़ाता हूँ मैं वो धार चड़ाता हूँ गुमनामी में बसता हूँ गुमनामी में बसता हूँ तिरसकार मैं पीता हूँ तिरसकार मैं पीता हूँ मैं तनकी मैं सब के मन की हटाता हूँ मैं पूरे वतन की मैल उठाता हूँ घनिवाद, धनिवाद, होसला अफजाई के लिए कोने-कोने की कचरों का मैं काल हूँ सफाई का पुजारी, मैं गांधी का लाल हूँ मैं गांधी का लाल हूँ, तो ये है सभी स्वक्षिता कर्मियों के लिए मेरा नमन अब अगले आते हैं, अगले अगला नमबर आता है एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है जो कोरोना के समय बहुत ही तनमयता से अपनी जीवची दे रहे हैं हमें ये बुरे लगते हैं लेकिन ये बुरे है नहीं, इस कविता के माध्यम से मैं ये कहने का प्रयास करूँगा सफेद वर्दी को मिलने से पहले मैं तुमको मिल जाता हूँ मैं तो बुरा हूँ, पर मेरे डंडे हैं भले, मैं खाकी वाला कहलाता हूँ मैं खाकी वाला कहलता हूँ, धनिवास्ता हूँ, मैं भाय भरता हूँ, इसमें रामचरित मानस ने भी तुसी दिया जी ने लिखा था कि जब वीनिती करने से जिंधु नहीं मान रहे थे, तो रामचंदर जी ने बोला था अब भाय भी न हो इन प्रीत, तो फिर उन्होंने फिर सागर खुदी प्रकट हो गए, तो इसी लाइनों को, मैं भाय भरता हूँ, मैं भाय भरता हूँ, पर नहीं मैं अभिमानी हूँ, जहां के देखो मेरे अंदर, मैं तो नारियल पानी हूँ, जहां के देखो मेरे अंदर, मैं तो नारियल पानी हूँ, तो ये थी सारे ख लेकिन वो दिल से बुरे नहीं है, वो अंदर से नार्यल पानी है, तो अगला है, अब इसको मैं थोड़ा Warriors के करम में, मैं थोड़ा इसको लोकतंत्री करन करना चाहूंगा, Democratize करना चाहूंगा इस लड़ाई को, क्योंकि संसार में कोई ऐसा देश नहीं हो, जहां पे उनके हस्पतालों में, वहां के लोगों से ज़्यादा बेड़ हूं, तो इसलिए लोगों की भागिदारी बहुत जरूरी है, तो सुनिएगा, मैं शस्त्र नहीं उठा सकता हूं तो क्या? मैं ढाल उठाना जाना हूं, मैंने ढाल उठाना जाना है, मैं भी कोरोना का वीर्योध्धा हूं, मैंने मास्क लगाना जाना है, तो ये कविता का परथम चरन समापत होता है, अब अगले चरन मैं जल्दी से इस तो इस युद्ध में एक बहुत ही जो बहुत ही जटी लड़ाई है वो है भूख की तो ये है भूख युद्धाउं के लिए सिंधु मथा हलाहल निकला हिंद थमा गरीब निकला दोनों जहर हैं काउन पीले रगों में मौत काउन धीले भूख चितकार्ती लाचारी निहारती मा भारती नीलकंट पुकारती तूट रही थी सांसे तूट रही थी आते चुलों की मर रही थी सागर की प्यास भीशर भूख काट रही थी रोटी बोने वालों की आस अब निकलेगा तब निकलेगा काटता चीरता काली रातों को भस्म करेगा दहन करेगा सवेरा मा यूसी जजबातों को पत्थर पिखलाने वालों की आखें, पत्थर पिखलाने वालों की आखें, पत्थरा गई रोटी जो हते, घड़ी घड़ी बेचैनी बढ़ाते, काल दूत आकर नब्ज टटोलते, तिल तिल मरता मानो मन का, अब जैसे फास्ट रहते हैं लोग एक दो दिन, तीन दिन, चार द भूखें रहने का परिणाम यह होता है, आगे की दो लाइनों में. भरता, भरता जो रोटी कमाता था, उसकी सुनिये, जब वो रोटी कमा नहीं पाता, तो उसकी क्या भावनाय आती हैं? मा की कुशल छेम की बातों में, जब घर का सूना चूला चीखता है, फट जाती लाल की छाती, जब पिता माथा पीटता है. भूख के काल लाचार पड़े थे, समय समर में जकड़े थे, नाग पाश काटने को आजा, वो आस गरूर की पकड़े थे. तो आते हैं गरूर? नहीं, नहीं आप आते हैं. सबको अपनी अपनी व्यवस्था करनी परती है. तो वो क्या सोचते हैं? और ये दो पंक्तियां जो आगे की हैं. मैं अभी तक की सवरस्तिमा की बेस्ट पंक्तियां मेरे द्वारा लिखवाई गई हुई, ऐसा मानता हूँ. अगर आप भी ऐसा मानते हैं, तो पूरा समर्थन दिखना चाहिए. मन भरता पर पेट नहीं, खाली मन की बातों से जय जयकार निकल नहीं सकती, दम तोड़ती आतों से. जए जे कार निकल नहीं सकती, दम तोडती आतों से. इसक्साथ मैं मैं सुन्दर को और सबी सिनियर्स को अपने अर्वीन सर को साधर पटाव और बहुत भुद धन्यवाद इस मंच के लिए. बहुत सुन्दर, बहुत सुन्दर. धन्यवाद नवीन. नवीन नवीन का क्या है कि लेट टाइमिंग में रहता है तो सबकी प्रॉपर रागिंग लेता है वस्वार मुझे मुझे मौका देंगे तो मैं जो है चला देंगे नहीं पहुंचेगा महां पर मतलब हमने कभी कोई कविता पढ़ी दें लेकिन सुनी बहुत बहुत लोगों को सुना अच्छा और एक वीरस के हमने जितने कभी सुने वो नवीन जहसे ही थे अगे बढ़ते हैं तुम